विजिलेंस की टीम ने बिलासपुर जिला के चलो गाँव देवली पंचायत में खेत में लगे हुए 648 पौधे अफीम के पकड़ने में सफलता हासिल की है। आपको बता दें कि विजिलेंस की टीम को अवैध रूप से की जा रही अफीम की खेती की जानकारी की सूचना मिली थी, जिसके बाद विजिलेंस ने एक टीम गठित कर चमलोग गाँव में रेड की और बताए गए स्थान पर अफीम की खेती मिलने की पुष्टि हुई। विजिलेंस ने वीरेंद्र कुमार निवासी चरणों की जमीन से यह पौधे पाए हैं। टीम ने सारे मामले की छानबीन के लिए क्षेत्र के पटवारी को भी मौके पर बुलाया और जमीन की निशानदेही करवाई गई। इस संदर्भ में बिलासपुर में तैनात विजिलेंस के एएसपी योगेश रोल्टा ने पुष्टि करते हुए बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर खेत में लगे हुए अफीम के 648 पौधे पकड़े हैं और सेक्शन 18 एनडीपीएस एक्ट के तहत विजिलेंस टीम ने भ्रष्टाचार निरोधी थाना बिलासपुर में मामला दर्ज किया गया है। उन्होंने बताया कि इस मामले में जुड़े एक स्थानीय व्यक्ति को गिरफ्तार कर पूछताछ की जा रही है।
अब पिछले कल खुफिया इंफॉर्मेशन हमारी विजिलेंस टीम को मिली। तो उस इंफॉर्मेशन पे हमने गाँव ये चमलोक पे जो है वेरिफिकेशन के लिए गए और रेड किया तो 648 जो अफीम के जो पौधे हैं, ये खेत खेत में जो है लगे हुए थे, बरामद किए। तो फर्दर उनको बरामद करने के बाद इसमें सेक्शन 18 एनडीपीएस एक्ट के तहत जो है पुलिस स्टेशन विजिलेंस बिलासपुर में मामला दर्ज कर दिया गया है और फर्दर इसमें इन्वेस्टिगेशन जारी है।
आपको बता दें कि विजिलेंस की टीम ने बरमाणा क्षेत्र के चमलोग में दबिश दी और आरोपित से विजिलेंस की टीम पूछताछ कर रही है। पूछताछ के दौरान कई और साक्ष्य भी सामने आने की संभावना है। विजिलेंस की टीम यह भी जांच कर रही है कि उक्त आरोपी यह खेती कब से कर रहा था और इसका उद्देश्य क्या था। आपको बता दें कि बिलासपुर जिला में पहली बार इतनी बड़ी मात्रा में अफीम की खेती करते हुए किसी व्यक्ति को पकड़ा गया है। बिलासपुर से मुकेश गौतम की रिपोर्ट।